नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका study iq में। आज हम लोग बात करने वाले हैं electronic vehicles के बारे में। हाल ही में एक ओपिनियन में एडिटोरियल आया था इंडियन एक्सप्रेस में, ऑल दो शॉर्ट एडिटोरियल था, लेकिन यहाँ पे मैंने एक comprehensive डिस्कशन जरूर किया है यहाँ पे electronic vehicles का। सरकार ने ऑलरेडी इंडिकेशन दे दिया है कि वी विल इंसेंटिवाइज और there is a need to incentivise a shift to electric vehicles. In fact अगर हम लोग बात करें मोदी सरकार की, बहुत सा, बहुत बार स्टेटमेंट्स आ चुके हैं कि कंप्लीट electric vehicles हो जाएंगी 2030 तक, एटसेट्रा एटसेट्रा, इन सब चीज़ों की बातें हो चुकी हैं। लेकिन आज हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि electronic vehicles की इंडिया में स्टेटस क्या है, क्या प्रॉब्लम है और किन चीज़ों के ऊपर हमें फोकस करने की जरूरत है, क्योंकि चैलेंजेस बहुत ज़्यादा है। अगर हम लोग इन चैलेंजेस को ओवरकम भी कर लेंगे, उसके बाद भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स है with respect to the already existing automobile sector, उसका क्या होगा और क्या हमारी फोकस एरिया होनी चाहिए। तो ये सब हमारा मुद्दा रहेगा इस पर्टिकुलर डिस्कशन में। Let's begin our discussion. लेकिन उससे पहले मैं हूं आपका दोस्त राहुल साईगांवकर। अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं, you can follow me on the ID Rahul Sai triple two. मेरा फेसबुक, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम चैनल का आईडी सेम है। अगर आपको कोई सवाल है, डाउट है, तो you can directly message me on Instagram और you can also email me on the ID provided. इसके अलावा study iq आपके लिए लाया है comprehensive prelims का mains program for UPSC 2021. For more information download the app from Google Play Store and don't forget to subscribe to our channel StudyIQ. Right, चलिए बात करते हैं electric vehicles की। क्यों हम लोग ये डिस्कशन कर रहे हैं? क्योंकि देखिए कुछ दिनों से, मैं कह सकता हूं एक महीने से बहुत ज्यादा इलेक्ट्रिकल व्हीकल, electric vehicles के ऊपर ट्रैक्शन आ गया है। क्यों? क्योंकि हाल ही में जो electric vehicles का मेजर है टेस्ला, इलॉन मस्क जिसके हेड है, टेस्ला ने कहा है कि वो जल्द ही अपने ऑपरेशंस इंडिया में शुरू करने वाले हैं। इनफैक्ट बहुत सारी कंपनीज है जिन्होंने ऑलरेडी इलेक्ट्रिक स्कूटर्स की मैन्युफैक्चरिंग शुरू कर दी है बहुत सारे राज्यों में, जैसे उत्तर प्रदेश वगैरह में है। ना सिर्फ प्रोडक्शन शुरू हो चुकी है, इनफैक्ट बहुत सारी रिसर्च भी शुरू हो चुकी है इंडिया में ऑल्टरनेटिव्स के लिए, बैटरी टेक्नोलॉजी के ऊपर, how to replace lithium ion batteries etcetera etcetera, क्योंकि बहुत सारी चीजें जो इस बैटरी से जुड़ी हुई, इलेक्ट्रिक स्कूटर से जुड़ी हुई, वो सब चाइना से आती है। तो हम लोगों ने आत्मनिर्भर भारत की मुहिम भी छेड़ रखी है, तो इन सब का एक फोकस जरूर आ चुका है इलेक्ट्रिक व्हीकल सेक्टर में भी, राइट। तो चलिए बात करते हैं इंडिया में इलेक्ट्रिक व्हीकल सेक्टर्स के बारे में। सबसे पहले तो यह है कि क्या मुझे आर्ग्यू करने की जरूरत है कि क्यों electric vehicles बेटर होंगे। मुझे नहीं लगता कि इसके बारे में ज्यादा आपको कन्विंस करने की जरूरत है, क्योंकि हम सब जानते हैं, अगर आप इंडिया की बात कीजिए, इंडिया में सबसे बड़ी प्रॉब्लम है पोल्यूशन की, और बहुत बड़ा कारण इसके लिए क्या है? सबसे बड़ा कारण है इसके लिए फॉसिल फ्यूल्स। और हमारी फॉसिल फ्यूल से क्या चल रही है, हमारी सारी गाड़ियां जो है, टू व्हीलर हो, फोर व्हीलर हो, ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स हो, यहां तक कि ट्रेन हो, सारी चीजें फॉसिल फ्यूल्स पे चल रही है, पेट्रोल और डीजल के ऊपर चल रही है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम क्या हो रही है कि इंडिया में प्रदूषण की मात्रा बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। इनफैक्ट आप देख सकते हो वहां पे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की रिपोर्ट सबसे टॉप टेन पोल्यूटेड सिटीज, यानी कि प्रदूषित जो सिटीज हैं, शहर है, जो सिटीज है वर्ल्ड में, उसमें से छह इंडिया में, यानी कि टॉप टेन में से six polluted cities are from India only. तो I don't think I need to argue क्योंकि हमें क्यों शिफ्ट करने की जरूरत है electronic vehicles की तरफ, क्योंकि पोल्यूशन को रोकना है तो we need to find some alternatives, right. इसके अलावा अगर हम लोग बात करें इंडिया की ऑयल इंपोर्ट के बारे में, देखिए हाल ही में इंडिया की जो ऑयल इंपोर्ट है, क्रूड ऑयल इंपोर्ट है, उसकी डिपेंडेंस जंप हो चुकी है चौरासी परसेंट, यानी कि केवल सोलह प्रतिशत हम लोग अपना खुद का प्रोडक्शन कर रहे हैं तेल का, क्रूड ऑयल का, जिससे पेट्रोल डीजल आता है, यानी कि चौरासी परसेंट बाहर से ही आ रहा है। तो इस डिपेंडेंस से क्या होगा प्रॉब्लम कि एक तो हमारी फॉरेक्स कम होगी कि we have to pay in dollars, और ये जो हम आत्मनिर्भरता की बातें करते हैं, ऑयल में एक बहुत बड़ा सवाल जरूर उठाता है इस ऑयल सेक्टर, राइट। इसके अलावा भी और बहुत सी चीजें हैं जिससे हम लोग आर्ग्यू कर सकते हैं कि electronic vehicles काफी अच्छे हैं, क्योंकि जिस तरह से टेक्नोलॉजी बढ़ रही है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बातें हो रही है, इकोनॉमी की बातें हो रही है, फ्यूल सेविंग की बातें हो रही है, पेरिस क्लाइमेट अग्रीमेंट की बातें हो रही है, जिसमें हम लोगों ने एक आईएनडीसी दिया हुआ है, अगर उन सबको फुलफिल करना है तो electric vehicles बहुत बहुत अनिवार्य हो जाएंगी हमारे इकोनॉमी में। तो आर्ग्यू करने की ज्यादा जरूरत नहीं, वी ऑल अंडरस्टैंड कि electric vehicles काफी फायदेमंद होंगी हमारी इकोनॉमी, राइट। इनफैक्ट बहुत से जो डेवलप्ड कंट्रीज है उन्होंने ऑलरेडी स्टार्ट किया हुआ है अपना पुश, जो fossil fuel, fuel based vehicles होती है उनसे electric vehicles में शिफ्ट होने के लिए। लेकिन इसके साथ जुड़ा हुआ एक और पॉइंट भी आपको ये ध्यान में रखना है कि अगर मैं electric vehicles की तरफ शिफ्ट हो रहा हूं तो आपको ध्यान देना है कि मेरा इलेक्ट्रिसिटी भी कहां से आ रहा है उसके ऊपर भी ध्यान देना है। ऐसा नहीं कि मैं यहां पे व्हीकल कम कर रहा हूं जिससे कि फॉसिल फ्यूल कंजप्शन कम हो रहा है व्हीकल्स में, लेकिन अगर आप वही इलेक्ट्रिसिटी कोल से प्रोड्यूस कर रहे हो तो फिर से प्रॉब्लम है ही, that would not be useful. यानी कि इलेक्ट्रिसिटी भी आपकी रिन्यूएबल एनर्जी से प्रोड्यूस होनी चाहिए और आपकी व्हीकल्स भी उसी रिन्यूएबल एनर्जी पे चलनी चाहिए, तभी अल्टीमेट फायदा हो सकता है। तो this thing you have to remember. तो ज्यादा आर्ग्यू करने की जरूरत नहीं थी। I hope कि आप कन्विंस हो गए होंगे कि electronic vehicles फायदेमंद है, लेकिन बहुत बड़ी चैलेंजेस हैं electric vehicles को शिफ्ट कराने, यानी कि ट्वेंटी थर्टी तक अगर हम लोग सारी व्हीकल्स electric vehicles में शिफ्ट करना है तो बहुत सारी चैलेंजेस का हमें सामना करना पड़ेगा और उन चैलेंजेस को हमें हराना भी पड़ेगा। यानी कि whatever challenges come we have to face it and we have to find a solution. सबसे बड़ा प्रॉब्लम है चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर। चलिए बात करते हैं क्यों चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर की प्रॉब्लम चल रही है। देखिए मैं आपको उदाहरण देता हूं। अगर मुझे अभी यहां से कहीं निकलना है तो मैं क्या करूंगा, मैं अपनी गाड़ी निकालूंगा और अगर उस गाड़ी में ईंधन नहीं है तो मैं किसी पेट्रोल बंक चला जाऊंगा, फिलिंग स्टेशन चला जाऊंगा, वहां पे पेट्रोल भराऊंगा और आगे चल दूंगा। अब सवाल ये उठता है मुझे पेट्रोल बंक कितने डिस्टेंस में मिल जाएगा। देखिए अगर हम इंडिया की बात करें, इंडिया में अप्रोक्सीमेटली सात सौ अठारह डिस्ट्रिक्ट्स है और इन सात सौ अठारह डिस्ट्रिक्ट्स में एक नंबर बताता हूं आपको, in general around 70,000 filling station, यानी कि पेट्रोल बंक इंडिया में 70,000 के आसपास है। तो अगर मैं निकलूंगा, अगर मेरे गाड़ी में फ्यूल नहीं है तो मुझे अप्रोक्सीमेटली 5 से 10 किलोमीटर रेंज में कहीं ना कहीं पेट्रोल बंक मिल जाना चाहिए, राइट। लेकिन अगर मेरे पास एक इलेक्ट्रिक व्हीकल है और मैं अपने घर से निकल चुका हूं और उस इलेक्ट्रिक व्हीकल की बैटरी में चार्ज कम है, अगर गाड़ी बंद हो गई तो मैं कहां उस गाड़ी को चार्ज करूंगा? कितने चार्जिंग स्टेशन है इंडिया में? देखिए चार्जिंग स्टेशन अभी तक इंडिया में है केवल 300। हाँ, आपने सही सुना, 300 चार्जिंग स्टेशन इन इंडिया। तो अगर आप इलेक्ट्रिक व्हीकल लेके निकल रहे हो तो बहुत बड़ी रिस्क में हो कि आपको चार्जिंग स्टेशन नहीं मिलेगा। अगर चार्जिंग स्टेशन नहीं मिला तो आपको एक गुड समैरिटन की जरूरत है जो आपको चार्ज कराने दे एटलीस्ट, राइट। तो उस पर निर्भर नहीं रह सकते, तो वी नीड चार्जिंग स्टेशन। तो चार्जिंग स्टेशन के लिए चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर की जरूरत है और ऑलरेडी सरकार इस चीज पे काम कर रही है। जैसे हम लोगों के पास 70,000 पेट्रोल पंप्स, मैंने कहा इससे थोड़े से कम होंगे, 69,000 एटसेट्रा पेट्रोल पंप जरूर है। तो यहां पे अगर चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर आ जाए तो it would be really really great for the electric vehicles. But again this is a long way ahead, बहुत बड़ा चैलेंज है। इसके अलावा एक दूसरा चैलेंज है हायर कॉस्ट का। देखिए अगर मैं कोई कार खरीद रहा हूं, इन जनरल बात करते हैं मारुति सुजुकी स्विफ्ट की, तो आपको ऑन रोड प्राइस आपको रेंज शुरू हो जाएगी अप्रोक्सीमेटली 7 लाख से ऊपर बढ़ जाएगी। तो 7 लाख में आपको एक कार आ जाएगी, डिसेंसी पेट्रोल का डीजल का जो भी हो, ठीक है। लेकिन अगर वही मैं इलेक्ट्रिक व्हीकल या इलेक्ट्रिक कार की बात करूं, देखिए टेस्ला की जो टेस्ला मॉडल 3 है उसका प्राइस है इंडिया में अप्रोक्सीमेटली 60 लाख। तो इज इट रियली अफोर्डेबल? तो क्या जनरल पॉपुलेस इस कार को यूज कर सकते हैं? अगर टेस्ला मार्केट में आने वाली है, टेस्ला इंडिया में आने वाली, तो उनकी कार की कीमत भी काफी ज्यादा है, तो कितने ही लोग इसको इस्तेमाल कर पाएंगे। तो एक्सेसिबिलिटी के ऊपर भी एक बहुत बड़ा चैलेंज आता है, यानी कि इस कार, कार की कॉस्ट कम होनी चाहिए तभी जाकर हमारे मार्केट में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स भी स्प्रेड हो सकते हैं। नाउ इसके अलावा इंडिया में टेक्नोलॉजी की प्रॉब्लम है। टेक्नोलॉजी की प्रॉब्लम क्यों है? चलिए मैं आपको फिर से उदाहरण देता हूं। मैंने आपसे कहा कि स्विफ्ट के बारे में बात कर रहा था, चलिए मारुति सुजुकी स्विफ्ट के बारे में बात करते हैं। अगर मैं एक स्विफ्ट कार निकालूंगा, पेट्रोल की कार है, समझ लीजिए फ्यूल नहीं है, तो मैं उसको फ्यूल टैंक फुल करा दूंगा, अप्रोक्सीमेटली 40 लीटर फ्यूल भर दूंगा मैं, और अगर माइलेज देगी मेरी गाड़ी 15 तो 600 किलोमीटर तक मैं चल सकता हूं। तो मतलब एक कंप्लीट फिलिंग ऑफ पेट्रोल में 600 किलोमीटर चल रही है अप्रोक्सीमेटली। वही प्रॉब्लम है टेक्नोलॉजी की। अगर मैं एक कंप्लीटली चार्ज्ड व्हीकल निकालूंगा तो क्या वो 600 किलोमीटर चलेगी या नहीं, ये बहुत बड़ा सवाल है। देखिए आप लोगों ने ऐड देखा होगा टीवी पे एथर व्हीकल का, जिसको one of the advanced electric vehicles कह रहे हैं, उसकी रेंज है कंप्लीट चार्ज होने पे it runs approximately 120 kilometres on Indian roads, और 120 भी मैं हायर एस्टिमेट बता रहा हूं, इससे भी थोड़ा सा कम ही है। तो 120 इसकी रेंज है।
और 120 किलोमीटर में क्या मुझे चार्जिंग स्टेशन मिलेगा? फिर से सवाल वही उठता है। और साथ ही साथ बैटरी टेक्नोलॉजी के ऊपर भी फोकस होना चाहिए, लिथियम आयन से शिफ्ट करना चाहिए, क्योंकि अगर लिथियम आयन बैटरी से तो लिथियम के रिजर्व्स कहाँ पे हैं? हाल ही में इंडिया में थोड़े से लिथियम रिजर्व जरूर मिले हैं, बट अगेन इस लैक ऑफ टेक्नोलॉजी की वजह से, लैक ऑफ इक्विपमेंट की वजह से हम लोग बहुत सारी चीजें इंपोर्ट करते हैं बाहर से। और कहां से होती है इंपोर्ट? सबसे ज्यादा इंपोर्ट होती है फिर से चाइना से ही। तो हमारी निर्भरता हो गई है चाइना के ऊपर फॉर electric vehicles और उनकी कंपोनेंट्स, उनकी इक्विपमेंट और उनकी मटेरियल के लिए भी। तो ये सब प्रॉब्लम्स जरूर हैं, राइट। अब इसके अलावा बात करें तो इंडिया में स्किल्ड वर्कफोर्स की भी प्रॉब्लम है in terms of electric vehicle, इसके बारे में तो हमें मानना ही चाहिए। और फाइनली अगर हम लोग अज्यूम कर लें, देखिए ये सारी प्रॉब्लम जो उन्होंने बताई यहाँ पे, इसकी जो ऊपर पड़ी हुई है, अगर हम लोगों ने सारी चैलेंजेस को रिजॉल्व भी कर लिया, फाइनली सबसे बड़ा प्रॉब्लम होगा पॉसिबल डिसरप्शन हो सकता है ऑटोमोबाइल सेक्टर जो ऑलरेडी है, जो ऑलरेडी इंडिया में कंपनीज है, देखिए मारुति सुजुकी है, हुंडई है, किया आ चुकी है, एमजी आपने सुना होगा, मॉरिस गराज, बहुत सारी कंपनीज आ रही है, टेस्ला भी अभी आ रही है। तो there would be a disruption in the already existing automobile sector. तो what we need is a slow and steady transition process, ताकि अगर हम लोग इलेक्ट्रिक व्हीकल में स्विच हो रहे हैं तो जो एग्जिस्टिंग ऑटोमोबाइल सेक्टर है उसके लिए भी एक स्लो ट्रांजिशन की जरूरत है। यानी कि अगर electric vehicles बना रहे हैं तो मारुति को भी टाइम दीजिए ताकि वो भी अपने शिफ्ट करा दे सारी फॉसिल फ्यूल बेस्ड व्हीकल से इलेक्ट्रिक व्हीकल की तरफ। हुंडई को भी दीजिए, बाकी सारी कंपनीज को भी। That means automobile sector has to transition slowly, right. तो बहुत बड़ी चैलेंजेस है, इन चैलेंजेस को हमें रिजॉल्व जरूर करने की जरूरत है, राइट। तो इसके लिए क्या करना है या फिर हम लोग क्या ऑलरेडी कर रहे हैं? देखिए अगर हम लोग सरकार की बात करें तो सरकार ने 2013 में ही national electric mobility mission plan बनाया, जिसके तहत वो ऑलरेडी इंसेंटिवाइज कर रहे हैं इलेक्ट्रिक मोबिलिटी व्हीकल्स या फिर electric vehicles को। इनफैक्ट 2015 में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्कीम आई थी फेम, आपने सुना होगा शॉर्ट में F A M E। In fact इसका सेकेंड फेज भी शुरू हो चुका है, फेम टू। फेम मतलब faster adoption and manufacturing of hybrid and electric vehicles in India, FAME India scheme, जिसका सेकेंड फेज शुरू हो चुका है। चार चीजों पे फोकस करते हैं वो, किस तरह टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट करें हम लोग in the battery technology, in the electric vehicle sector, किस तरह डिमांड क्रिएट करें और चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर फोकस जरूर है। साथ ही साथ पायलट प्रोजेक्ट शुरू कर रहे हैं फेम इंडिया के तहत। इसके अलावा अगर हम बात करें ministry of information and technology की एक और स्कीम है फेज्ड मैन्युफैक्चरिंग प्रोग्राम, जहां पे इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर फोकस किया गया है, जिसका अगेन फिर से यूज होगा वापस इन इलेक्ट्रिक व्हीकल सेक्टर में, फॉर एग्जांपल बैटरी टेक्नोलॉजी के ऊपर। साथ ही साथ 2019 में इंडिया में एक नया मिशन शुरू हुआ है, national mission on transformative mobility and battery storage. Focus कीजिएगा बैटरी स्टोरेज के ऊपर, यानी कि इंडिया में ऑलरेडी फोकस आ चुका है रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर, और हम लोग फॉरेन प्लेयर्स को भी इंडिया में इन्वाइट कर रहे हैं। Classic example being Tesla, which is going to come very soon in India, right. तो हम लोग बहुत कुछ कर रहे हैं, लेकिन इससे भी और बहुत कुछ करने की जरूरत है। हमारे कुछ फोकस एरियाज होने चाहिए। इन स्कीम्स के तहत ऑलरेडी फोकस एरिया आ चुका है चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर का। मैंने आपको बताया कि इंडिया में कितने चार्जिंग स्टेशन है, 300, इसको बढ़ाने की बहुत ज्यादा जरूरत है। इंडिया ने ऑलरेडी डिसाइड किया है कि 2023 तक अप्रोक्सीमेटली 2900 चार्जिंग स्टेशंस आएंगे इंडिया में। इसके ऊपर ऑलरेडी मुहिम छिड़ चुकी है भारत सरकार की। इसके अलावा बैटरी टेक्नोलॉजी के ऊपर फोकस जरूर है और 2019 का मिशन इसके ऊपर फोकस कर रहा है। बैटरी टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ एक और बहुत जरूरी चीज है कि आपको एसेंशियल मेटल्स और एसेंशियल मटेरियल जो है इसमें उसकी कोशिश करनी चाहिए कि भारत में ही मिले। अगर भारत में नहीं मिले, एटलीस्ट भारत के एलाइज, मैं कहूंगा भारत के पार्टनर्स के पास मिले। चाइना के ऊपर जो हमारी निर्भरता है उसको कम करें और बाकी जो भरोसेमंद एलाइज है उनके ऊपर हम लोग निर्भर हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि ऑस्ट्रेलिया होगा, यूनाइटेड स्टेट्स, जापान और other countries which do have these essential metals. Apart from that, make in India electric vehicles के ऊपर फोकस ऑलरेडी हो चुका है, इसको और ज्यादा पुश करने की जरूरत है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्टर जहां से थोड़ा सा मिस आउट हो चुकी है सरकार, वो है electric vehicles के ऊपर एजुकेशन। एजुकेशन करिकुलम आना चाहिए। स्पेशली अगर हम लोग बात करें वोकेशनल कोर्सेज की जरूरत है, I would say graduate courses की जरूरत है और पोस्ट ग्रेजुएट यानी रिसर्च की भी काफी ज्यादा जरूरत है। Perhaps one of the things can be to start an electric vehicle university और some institution specifically dealing with electric vehicle, जिससे कि और भी पुश मिले इस पर्टिकुलर सेक्टर। तो इस सब डिस्कशन से सार क्या निकलता है कि हम लोगों ने ऑलरेडी डिसाइड कर लिया कि we are going to move towards the electric vehicles going into future. Perhaps 2030 नहीं, कम से कम 2040-50 तक तो electric vehicles के ऊपर बहुत ज्यादा पुश हो जाएगा। लेकिन इन चैलेंजेस को रिजॉल्व करने की बहुत ज्यादा जरूरत है। स्पेशल चैलेंज ये है कि किस तरह हम लोग ऑलरेडी एग्जिस्टिंग ऑटोमोबाइल सेक्टर को ट्रांजिट करा देंगे इलेक्ट्रिक व्हीकल में। That would be a very very interesting challenge and that would be something which would be very interesting for us to see how government resolves this particular issue. That's it from my side on this part of discussion. Thank you for watching. Jai Hind.